आपने intel का नाम तो सुना होगा जो एक American semiconductor company है जो computer processor बनाती है पर आपको बताए intel का पूरा नाम क्या है तो यह सुनी Intel का पूरा नाम integrated electronic होता है और आपने AMD का भी नाम सुना होगा जो American semiconductor company है और computer processor बनाती है पर आपको बताए AMD Processor का पूरा नम क्या हैं तो यह सुने, AMD का पूरा नम Advanced Micro Devices है आपने MRF का नम तो सुनाएगा जो एक टायर बनानी वाली कंपनी है पर आपको बताए MRF का पूरा नम क्या है तो यह सुने MRF का पूरा नम Madras Rever Factory होता है और आपने C8 Tire का भी नाम सुनाई होगा ये भी Tire बनाने वाली कंपनी है पर आपको पताए C8 Tire का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई C8 Tire का पुरा नाम कि ये भी Electric E Affinitory न होता है वेड़फोन Home Theater यूज करते हो तो आप क्यों JBL का नाम तो सुनाई होगा जो एक हेड़फोन वायरलेस स्पीकर एंड ओम थेटर बनाने वाली कंपनी है पर आपको पताए JBL का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई JBL का पुरा नाम James Bullo Lansing है और आपने DJ का नाम तो सुनाई होगा किसी साधी या फंक्शन में हम DJ वाले को हम पुलाते है पर आपको पताए DJ का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई DJ का पुरा नाम डिस्क जोकी होता है सायद ही किसी इंशान ने BMW का नाम नहीं सुनाऊगा जो एक मेंगी कारो बनाने वाली जर्मन कंपनी है पर आपने कभी सुचा है BMW का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई BMW का पुरा नाम Bearish, Morton, Work होता है और आपने Fiat Car का नाम चो सुनाई होगा जो एक इटालियन ओटो मोबिल कार बनाने वाली कंपनी है और ये कंपनी Railway Engine, Farm Tractor, Military vehicle बनाती है पर आपको पता है Fiat Car का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई Fiat Car का पुरा नाम Fabrica, Italiana, Automobile, Torino होता है आपने L&T का नाम तो सुनाई होगा जो एक Multinational Technology, Engineering and Construction Company और ये Road, Truck और दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमाई Statue, Unity भी L&T ने बनाया है पर आपको पता है L&T का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई L&T का पुरा नाम Larson and Tubro होता है और आपने HMT का भी नाम सुनाईगा जो एक, Tractor, Army and Samudri vehicle बनाती है पर आपको पता है HMT का पुरा नाम क्या है तो ये सुनाई HMT का पुरा नाम इंदुस्तान मशीन टूल्स होता है आपने UPC कोड का नाम तो सुने होगा जो एक विशेश प्रकार का बार कोड होता है जो दुकानों में मोल या विया परवस्तु के उपर प्राइस और प्रोड़क्ट की डिटेल दर्स आता है पर आपको पताए UPC कोड का पूरा नाम क्या है तो यह सुने UPC का पूरा नाम यूनिवर्सल प्रोड़क्ट कोड होता है और आपने QR कोड का नाम तो सुनेगा जो यह दिखने में स्क्वेर बार कोड की तरह होता है जिसका यूज प्रोड़क की इन्फोर्मेशन स्टोर करने में होता है और आपको बताए क्यूआर कोड का पूरा नाम क्या है तो यह सुने क्यूआर कोड का पूरा नाम Quick Response Code होता है यह वीडियो के सला लाइक जरू करें अगर यह वीडियो इस्टाग्राम पेस्बूक पर देख रहे हो तो मैं फॉलो जरू करें थेंक यू